हमारे घर की किचन आउस्धिय गुणों से भरपूर मसालों से भरी राती है उन्हीं मसालों में से एक है जीरा जीरा आमतार पर पाउडर और बीच के रूप में इस्तेमाल होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि जीरा आपके स्वास्त के लिए कितना गुणकारी है ये कई पाल कर पानी के साथ पिया जाए तो वजन घटाने में मदद मिलती है इसके साथ ही पेट संबंदी बीमारियों से भी छुटकारा मिलता है लोकल एटीन से बाचीत में होम्योपैथी डॉक्टर पंकश पैनूली कहते हैं कि जीरा हमारी भारतिय रसोई में पाए जाने वाला को दूर करता है कॉलेस्टरॉल को कंट्रोल करता है वजन घटाने में भी जीरा लाबधायक है और डाइवटीज को भी कंट्रोल करता है यह पाचन में बहुत अच्छा काम करता है डाइजिस्टिफ सिस्टम में जैसे आपने देखा भी होगा कि बहुत बार एसदेटी होती उसको मुँपे रखा जाता है गुरूने पानी से लिया जाता है तो एक तो ये भूती आसान रोज मररा की जिन्दगी में दिखता है हमारे बीच में क्योंकि जीरे में फाइबर होता है फाइबर जाके उस ऐसे को नूटलाइज करता है जिसकी वज़े से वो जो ऐसे रिटी ह बैड कालोस्ट्रोल है उसको डिकलाइन करता है और HDL को जो अच्छा कालोस्ट्रोल होता है उसको उठाता है मदुबे में भी ये काम आता है डियाबिटीज में क्या होता है डियाबिटीज गलाइसमिक एंटिगलाइसमिक प्रोपर्टीज इसके अंदर होती है और का पानी जान के पी लेते हैं या फिर जीरे का भूना हुआ जीरा गुनगुने पानी के गलास के साथ मिलाके दो गलास एक गलास ऐसे लेते हैं क्योंकि इसमें फाइबर होता है और फाइबर के अलावा इसमें और भी micronutrients होते हैं जिनकी वज़े से जो है weight lose होता है metabolism basically increase होता है इससे weight कम होने के बज़े metabolism अच्छे से increase होता है जिसकी वज़े से हमारा weight lose हो जाता है इसका अलवा है इसमें swelling में बहुत अच्छा काम करता है swelling में आपने कई बार देखा होगा कि जैसे सर्सों के तेल के साथ जीरे को उभाल देते हैं और वो तेल और उस जीरे को फिर लगाते हैं तो इसमें anti-inflammatory properties होती है जैसे जहाँ पर सूजन है सूजन को basically सूजन जो आती है वो inflammation के बहुत पर आते हैं और inflammation के चार sign होता है redness, swelling, heat, pain ये चार properties inflammation के होती है और जहाँ पर फिर इसका paste लगा के उसको कपड़े से बान देते हैं तो वहाँ पर भी ये जीरा जो है काम आता है और जीरा खाने में तो हमारे आलू के चाई गुटके हों या किसी में भी हों तो उसमें ये सारी चीज़ें पढ़ती है और भारत के kitchen में ये रोज मर्रा में काम आने वाली चीज़ है अब इसको खाते कैसे हैं क्या तो इसको आप किसी food के अंदर मिला देते हैं जैसे आलू के गुटके हो गए ये हो गए या फिर चाई में पढ़ता है बहुत सारी जगा इंडिया के बहुत सारी कोनों में जहां पर है चाई में जीरा डाल देते हैं या मसाला चाई जो बनती है उसके अंदर जीरा होता है और इसके अलावा क्या है कि या तो इसे गुनगुने पानी में powder form में गुनगुने पानी के साथ मिला के पीओ या फिर जीरे को जो है रात को शोक कर दो एक ग्लास पानी में एक चमच और सुबह उसे चान के पी लो तो जीरे के क्या है कि जीरे के कोई ज़्यादा side effects होते नहीं है और यह हमारा metabolism को increase करता है तो indirectly हमारी पूरी body को detox करता है तो यह इसके benefits है